Hello traders and welcome to the studio members. Hindalco को आज के सेशन में भी ट्रेड करना था और आज से जस्ट दो दिन पहले हमने हिंडाल्को को ट्रेड किया था। कल मेटल सेक्टर के स्टॉक एपीएल अपोलो ट्यूब्स को ट्रेड किया था, काफ़ी अच्छा ट्रेड। कल का सेशन काफ़ी अच्छा रहा था हमारा। हिंडाल्को के अंदर आज स्टॉप लॉस चला गया, ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे इसके अंदर हम। ओवर कॉन्फिडेंट होने की वजह से इसके अंदर मेरा एसएल चला गया। यहाँ पर देखिए रूल्स के अकॉर्डिंग हम थोड़ा सा मार्केट को सस्टेन होने देने का वेट करते हैं। जब मार्केट सस्टेन होती है तभी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। बट कॉन्फिडेंस भी था, एक्चुअली वो कॉन्फिडेंस नहीं, वो ओवर कॉन्फिडेंस था। हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, आज जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया वो जस्ट 925 की कैंडल के नीचे जैसे ही प्राइस का रिट्रेसमेंट हुआ, हमने यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। स्टॉप लॉस जो आप देख रहे हो नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल के जस्ट हाई पर हमने स्टॉप लॉस लगा दिया। कंफर्म था, क्लियर था कि हिंडाल्को के अंदर आज रेड कैंडल फॉर्म होगी, तो और भी ज़्यादा क्लियरिटी के साथ हमने ट्रेड किया। बट हुआ क्या, प्राइस जैसे ही इसने हमको हमारी ENTRY थोड़ी देर तक तो इसने हमको प्रॉफिट दिखाया, बट यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ जाने लगा। दस पैसे बीस पैसे से बार बार स्टॉप लॉस बच रहा था, बट फाइनली इस वाली कैंडल ने मेरा स्टॉप लॉस ले लिया और वहीं से प्राइस फिर हमारा सीधे नीचे की तरफ आ गया। ये फर्स्ट ENTRY थी हमारी। इसके बाद में जो अपनी सबसे सेफ जगह बन रही थी ENTRY लेने की, वो ये वाला स्विंग था। मन हुआ था कि इस वाले स्विंग के ब्रेक होने के बाद में हम अपनी ENTRY ले लेंगे, जो कैंडल ब्रेक करेगी उस कैंडल के हाई के ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे, क्योंकि वॉल्यूम्स जब आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी volume के साथ में आज ये ट्रेड हो रहा था। यहाँ तक वॉल्यूम्स पूरी तरह से ड्राई हो गई थी। ये देखिए, ये जो हमने इस जगह पर हमने अपनी ENTRY ली, यहाँ से प्राइस फिर देखिए up down up down up down, ये पूरी रेंज में इस तरह से यही करता रहा। वॉल्यूम्स बुरी तरह से गिर रही थी हमारी, बट ये वाली जो कैंडल थी यहाँ पर देखिए इसने volume का ब्रेकआउट कर दिया था, ये वाली कैंडल। मेरा मन हुआ क्योंकि प्रीवियस स्विंग भी गया है, यहीं से हम ट्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन दोबारा में फिर प्राइस हमारा रिट्रेस होने के लिए ही नहीं आया, प्राइस नीचे की तरफ क्लोज हो गया और यहीं पर विदाउट रिट्रेसमेंट प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया। कोई प्रॉफिट नहीं, तीन हज़ार दो सौ रुपये के आसपास का कुछ हमारा लॉस था आज के सेशन का। चाहते तो ये जो हमने मॉर्निंग में हरकत की, अगर ये नहीं करते तो बेशक हो सकता है कि हम ट्रेड ही ना कर पाते, क्योंकि फिर जो ENTRY के पॉइंट्स बन रहे थे वो ये वाला स्विंग जो था ना यहीं पर बन रहे थे। तो हमें लग रहा है कि लॉस आज तय था अपना, इस वजह से मेरा एसएल हिट हुआ। कोई बात नहीं। हिंडाल्को के अंदर डेली टाइम फ्रेम पर आपको रेड कैंडल दिख रही है। पूरे मेटल सेक्टर में ही देखिए, सेक्टर देखोगे आप तो इसमें कितनी बड़ी रेड कैंडल फॉर्म हुई है। हमने संडे को आपको बताया था कि मेटल सेक्टर के अंदर हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे। क्या रीज़न है इसके पीछे का? किसी भी चार्ट को जब हम रीड करते हैं तो बेसिकली क्या होता है, शुरुआती फेज में जब हम लोग काम कर रहे हैं ना, तो इसमें आप एक काम करो, जो रीडिंग है आपके, जिस तरह से आपके एनालिसिस, उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दो। ये थ्री सिंपल Trick होती हैं, तीन स्टेप की Trick होती हैं प्राइस एक्शंस के थ्रू हमें अगर एग्जीक्यूशंस करने से पहले का जो होमवर्क है वो कंप्लीट करने के लिए तीन सिंपल सी ट्रिक्स हैं। इसके अकॉर्डिंग होता है क्या कि हम लोग सबसे पहले ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के बाद में एक प्रिडिक्शन लगाते हैं कि क्या हो सकता है नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट मंथ। जब प्रिडिक्शन लग जाती तो फिर लास्ट में हम लोग उसके अंदर अपने एक्शंस लेते हैं, ट्रेड्स करने हैं, बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, पता कैसे चलेगा। इसका एक हम एग्जांपल आपको देंगे मेटल सेक्टर में। आपको याद होगा हमने संडे इवनिंग में ही ये डिक्लेयर कर दिया था कि नेक्स्ट वीक हम लोग सिर्फ और सिर्फ मेटल सेक्टर में काम करेंगे और शॉर्ट सेलिंग ही करेंगे, जिसमें से काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रेड हमको मिले, काफ़ी अच्छे ट्रेड मिले। वो तो आज हमारा स्टॉप लॉस चला गया, अदरवाइज़ अगर स्टॉप लॉस हिट नहीं होता तो हिंडाल्को का भी ट्रेड अपना सक्सेसफुल ट्रेड होता, क्योंकि प्राइस वहाँ पर सिर्फ जस्ट स्टॉप लॉस हिट ही हो गया वहाँ पर। काफ़ी सारे ऑर्डर्स बाद में, अब ये हो ये होता है मार्केट चल जाने के बाद हम लोग बहुत अच्छी तरह से बता सकते हैं कि यहाँ नहीं करना चाहिए, या बहुत सारे ऑर्डर्स हमारे वहाँ पर लगे हुए थे, ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए मार्केट वहाँ पर गई, बट प्राइस जब वहाँ से नीचे की तरफ गिर गया, मार्केट क्लोज होने वाली, अब हम लोग जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे थे तब नहीं पता था कि ये सारी चीज़ें होने वाली हैं। अपने प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंग शॉर्ट सेलिंग थी, रेड कैंडल फॉर्म होनी थी, शॉर्ट सेलिंग हुई, रेड कैंडल बनी, कोई बात नहीं, वो हमारा एसएल चला गया। ये पार्ट ऑफ द गेम है, जाएगा एसएल भी जाएगा, टारगेट भी मिलेगा। सेटिस्फेक्शन हमें इसी बात का है कि जो चीज़ हम लोग कर रहे हैं, जैसे हम प्राइस को रीड करें, मार्केट वैसे रिएक्ट कर रही है, इनफ है। प्रॉफिट आज नहीं, कल फिर से प्रॉफिट हो जाएगा। एक ट्रिक, सिस्टम, स्ट्रेटजी, कुछ भी बोलो आप, वो माध्यम जिसके थ्रू आप प्राइस एक्शन में चार्ट्स को रीड करोगे वो फिक्स होना चाहिए आपका। आप कौन से सेगमेंट में काम करोगे, stocks में करोगे, फिक्स होना चाहिए आपका जो भी करना है। और जब हम लोग काम करेंगे मार्केट के अंदर तो आप रिस्क क्या लोगे, फिक्स होना चाहिए। अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा, आपकी पॉकेट जितना अलाउ कर रही है उससे ज़्यादा रिस्क आप लोगे तो फिर आप काम नहीं कर पाओगे। ये सारी चीज़ें सोचते समझते इसको जानते हुए हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। और आज जो चीज़ हम आपको बताएंगे ना, तीन तीन स्टेप हैं, बेसिकली तीन स्टेप, उनको बहुत सिंपल लैंग्वेज में भी हम कम से कम समय में समझने की कोशिश करते हैं। किस तरह से हमने मेटल सेक्टर को रीड किया, कैसे हमने नेक्स्ट वीक के मूवमेंट्स निकाले, कैसे हमने ये आइडेंटिफाई किया कि मेटल सेक्टर के अंदर में शॉर्ट सेलिंग करनी है, है ना, ये सारी चीज़ें अभी हम लोग देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कुछ भी अगर क्वेश्चन आपके मन में है, कन्फ्यूजन्स हैं, तो आप उसे कमेंट कर सकते हो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग चाहो तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि वहाँ पर हम शेयर करते हैं। कॉल्स वगैरह भी जितने होंगे, जो चार्ट्स हम देंगे आप लोगों को ऑब्जर्व करने के लिए, वो मंडे से हम ग्रुप में शेयर कर दिया करेंगे। सो वहाँ से काफ़ी काफ़ी हेल्प आप लोगों की हो जाएगी। एक जो प्रॉब्लम होती है ना कि कौन सा स्टॉक निकालें, कहाँ से स्टॉक को देखें, क्या करें, तो वहाँ पर हम आपको चार्ट्स दे देंगे, उनके लेवल्स निकाल करके दे देंगे। stocks में हम ये भी बताने की कोशिश करेंगे कि आप बाइंग करो या सेलिंग करो, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी वहाँ पर। थैंक्स एंड बढ़ते हैं आगे की वीडियो में। सेक्टर एनालिसिस करने के लिए हम ट्रेडिंग व्यू का या फिर जिस ब्रोकर से हम ट्रेड करते हैं उनके चार्ट्स तो फिलहाल बहुत कम ही देखते हैं, ट्रेडिंग व्यू का यूज़ कर लेते हैं। Otherwise investing dot com, investing dot com इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमें वॉल्यूम्स दिख जाते हैं। आज के एग्जाम्पल के लिए हम मेटल सेक्टर को ही देखेंगे क्योंकि लास्ट वीक हमने मेटल सेक्टर को ही आप लोगों को दिया था ट्रेड करने के लिए।
यहाँ पर कुछ स्विंग्स हम ड्रॉ करेंगे, कुछ लेग्स ड्रॉ करेंगे। अप साइड में हमने तीन स्टेप्स लिख दिए, वो तीन स्टेप्स कौन कौन से होंगे। सबसे पहला है हमारा ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन या फिर स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन का मतलब ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले प्राइसेस के ट्रेंड क्या रहे हैं, या फिर इसी को स्ट्रक्चर भी बोलते हैं कि हायर हाइज बना, lows lower high, lower low lower high, lower low, यहाँ पर लोअर हाई, ये क्या रहे ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन या फिर स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस। ये हो गया। ज़रूरत इसलिए पड़ती है ट्रेंड एनालिसिस करने की ताकि नेक्स्ट मूव प्रिडिक्शन क्या हो ये पता लग सके। तो पहला काम तो हमने ये कर लिया। सेकंड, नेक्स्ट मूव या फिर प्रिडिक्शन या हमारा नेक्स्ट लेग क्या हो सकता है। लेग का मतलब समझते हैं high higher low, higher high higher low, higher high higher low, higher high. तो ये लेग्स काउंट किए जाते हैं प्राइस एक्शन में, एक दो तीन चार, ये लेग्स होते हैं। ये देखिए ये लेग्स लगते चले आ रहे हैं, ये अपर लेग होता है, ये डाउन लेग होता है। इस तरह से हमारा नेक्स्ट लेग क्या बन सकता है हम इसको देखते हैं। इतनी सारी चीज़ें हो गई। अब सबसे लास्ट में आप अपने एक्शंस लेते हो कि करना क्या है, ENTRY लेनी है, स्टॉप लॉस क्या रहेंगे, टारगेट्स क्या रहेंगे, हमें सेल करना है, हमें बाई करना है, या फिर हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ वॉच करना है। ये एक्शंस में आ जाता है। ओवरऑल ये तीन सिंपल स्टेप हैं। आप किसी भी स्टॉक को, किसी भी चार्ट को, किसी भी सेगमेंट को, किसी भी मार्केट में आप इसको अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला काम आपका होना चाहिए ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन या फिर स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस। ये होती क्या एक्चुअली और इसको करते किस तरह से। सबसे पहला हमें देखना होता है कि यहाँ पर करंट सिचुएशन क्या बन रही है। जैसे कि हमारा एक दो तीन चार और ये पाँच, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, ये हमारा करंट वीक है जो कि आज क्लोज हो गया। प्रीवियस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम अपकमिंग वीक के स्ट्रक्चर्स को एनालाइज कर रहे हैं या फिर उसको हम प्रिडिक्ट कर रहे हैं। ये काम हम कैसे करते हैं, जैसे कि ये हमारे कुछ स्विंग्स बने, ये तो हमने कई काफ़ी बार आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है, इसको फिर से समझिए। ये देखिए हमारे कुछ स्विंग्स बन रहे हैं, प्राइस कहीं पर सपोर्ट बना रहा है, कहीं पर इसके रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहे हैं, सपोर्ट्स बन रहे हैं। इस पर आपको वॉल्यूम्स देखनी है तो वॉल्यूम्स के लिए आप जा सकते हो इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर, यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स भी शो हो जाएंगे। ठीक ठाक काम करते हैं, ऐसा नहीं कि फॉल्स volume होती है या फिर जिस तरह से हम लोग वॉल्यूम्स को देख रहे हैं। सेक्टर की जब हमें एनालिसिस करनी होती है और हम इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर आकर के वॉल्यूम्स को सेक्टर के साथ मर्ज करके देखते हैं और रीड करते हैं, तो ऐसा नहीं कि ये हमें ट्रैप करती हो, ये बहुत अच्छा काम करती है। तो यहाँ से हमें वॉल्यूम्स की मदद मिल जाती है। नहीं आपको देखनी है वॉल्यूम्स, सिर्फ सिंपली हम प्राइस के माध्यम से चलेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर हमने इसके अंदर volume ऐड कर दी ना, तो आप यकीन मानो बहुत एक्यूरेसी आपकी इंक्रीज हो जाएगी इसके अंदर, बहुत ज़्यादा। वॉल्यूम्स के ऊपर डिस्कशन हम इसके ऊपर आज नहीं करेंगे, सिर्फ हम प्राइस को ही पकड़ रहे हैं, सिर्फ हम प्राइस को ही देख रहे हैं। अब यहाँ पर आप एक काम करो ना, जब आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई या फिर स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस करनी है तो आप यहाँ पर सबसे पहले स्ट्रक्चर ड्रॉ करो। सबसे लेटेस्ट हाई मेरा कौन सा लगा है, ये लो हाई इसके बाद में फिर आपका ये बनता है लो पॉइंट, हाई एंड यहाँ पर आपका बन गया लो, अगेन देखिए एक हाई। ये ये पूरा स्ट्रक्चर है जो कि लास्ट जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें उसके पहले के स्ट्रक्चर है। One two three four five six. एक बात याद रखिएगा, जितने आराम आराम से, जितने इत्मीनान के साथ हम आपको ये समझा रहे हैं ना, हो सकता है इस वजह से यहाँ पर टाइम आपको लगे, हमें समझाने में आपको टाइम लगे। हम अगर खुद इसको रीड करें तो इतना समय नहीं लगता है, हम इतनी देर में तो इसको सब कुछ कर चुके होते हैं। यहाँ पर मेरा एक स्विंग लगा इस जगह पर, ये हाई लगा। अब हमें ये देखना है कि ये हाई, ये जो हाई है जिसके ऊपर मार्केट हमारी सस्टेन कर ही नहीं पाई, एक्चुअली वो कौन सा एरिया था जिसके ऊपर मार्केट हमारी सस्टेन ही नहीं हुई है। तो हम इस वाले पॉइंट को मार्क कर लेते हैं कि प्राइस में ये जो स्विंग लगा मेरा, ब्लैक वाली कैंडल ने जो अभी तक का हाई लगाया है, उसके पहले सबसे लास्ट जो हाई था मेरा वो ये वाला था, इसके ऊपर मार्केट ठहरी नहीं, ये नीचे की तरफ गिर गई। ओके, यहाँ पर ओपनिंग प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ आ गया। अब देखिए अप लेग क्या बना हमारा, लो एंड यहाँ से ये हाई लग गया। इसको समझिए, इसको बहुत अच्छी तरह से हम लोग यूज़ करते हैं, रीड करते हैं अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करने में। किसी भी स्टॉक को आप उठा लो, हम यहाँ पर ये समझ करके इस चार्ट को रीड नहीं करें कि ये मेटल सेक्टर का चार्ट है। ये चाहे निफ्टी हो, चाहे बैंक निफ्टी हो, चाहे रिलायंस हो, चाहे एचडीएफसी बैंक हो, चाहे हिंडाल्को हो, चाहे एशियन पेंट हो, कोई भी चार्ट हो, चाहे कैश सेगमेंट का कोई स्टॉक हो, चाहे आप फॉरेक्स ले लो, चाहे क्रिप्टो ले लो, कुछ भी, सब ऐसे ही काम करेंगे। ये चीज़ हम इसलिए आपको बोल रहे हैं ताकि आप ये ना समझो कि अरे ये तो मेटल सेक्टर है जो ऐसे हम रीड करें, बाकी तो कुछ कर, आप कुछ भी रीड करो, कोई भी स्टॉक रीड कर डालो ऐसे। अब यहाँ पर देखिए ये एक लेग बना, हाई ब्रेक किया और वापस से प्राइस हमारा नीचे की साइड में आ गया, फिर से यहाँ पर चला गया। ओके, अगेन देखिए प्राइस ने हमारा जो सपोर्ट एरिया था इस सपोर्ट को इसने ब्रेक कर दिया। हम एक काम करते हैं, इन सपोर्ट्स को भी मार्क कर लेते हैं, इस वाले सपोर्ट को, ठीक है, हमने ये वाला एरिया अपना मार्क कर लिया। अब आगे चल करके क्या हुआ कि प्राइस ने इसी जगह पर आपके सपोर्ट्स लिए हैं। यहाँ पर देखिए ये है ना, ये, ये और यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस बना हो ना हो, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको दिखेंगे। एक दो तीन चार, चार ग्रीन कैंडल और फिफ्थ ग्रीन कैंडल है हमारी। चलेंगे सीधे यहाँ पर, ये वाली कैंडल देखिए, यहाँ पर ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट एक्चुअली शो करते हैं हमारे रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस। हमारा जो प्री डिफाइंड एरिया है वहाँ पर वॉल्यूम्स के कुछ, जैसे ये तो एक सिंपल सी Trick हो गई, ये रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस हैं। प्राइस तो हमें दिखा ही रहा है। अब यहाँ पर आप वॉल्यूम्स को ना देखो, सिर्फ प्राइस को देखो, बट वहाँ पर हम वॉल्यूम्स को देख रहे थे, यहाँ पर क्या हो रहा है ना, कंफर्म हो रहा है कि रेजिस्टेंस है।
प्राइस बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर रिएक्ट कर सकता है। इसको और अच्छी तरह से हम लोग कंसीडर करेंगे आगे के लिए। आप देखिए यहाँ पर प्राइस ने बिल्कुल अपने स्विंग को ब्रेक किया, ये अपसाइड की तरफ चला गया एंड ये डाउन मूव। फिर से देखिए प्राइस ने अपने इस वाले लेग को ब्रेक किया। एक चीज़ और वो ये कि ये सारी हरकतें हो चुकी हैं। ये जो हम लोग रीडिंग कर रहे हैं ना, ये कर रहे हैं अपकमिंग वीक के लिए, जो लास्ट वीक हमारा गया ना इसके लिए। आप TELEGRAM CHANNEL जब ज्वाइन करोगे तो वहाँ पर देखिए लास्ट संडे को ही हमने कहा था कि मेटल सेक्टर में सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी है। तो जब हमने वो लिखा है उसके पहले हम सारी चीज़ें कर चुके हैं। क्या क्या हमने किया ये वो है, हमने एनालिसिस की इसके ऊपर। अब यहाँ पर हमने लास्ट लेग भी मार्क कर लिया, ये बन गया मेरा सपोर्ट एंड यहाँ से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। ठीक है, अब देखिए सारा गेम यहाँ से शुरू होता है और यहाँ से शुरू होता है। प्राइस ने ये वाले जो सपोर्ट बनाया इसके नीचे नेक्स्ट सपोर्ट बनाया, यहाँ से सपोर्ट लेकर के प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया, यहाँ से सपोर्ट लेकर के प्राइस अपसाइड की तरफ गया। समझ रहे हैं ना, इस जगह से सपोर्ट लेकर के प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया। इसका मतलब ये कि प्रीवियस स्विंग को ब्रेक करने के लिए मार्केट ने एक नया स्विंग लगाया। ये स्विंग मेरा प्रोटेक्टेड है और प्राइस ने हमारा ये वाला एरिया ब्रेक कर दिया। क्या होना चाहिए अब? अब अगर मार्केट हमारी स्ट्रांग है तो उसे क्या करना होगा, या तो इस वाले एरिया के ये ऊपर निकल जाए, यही तो होगा ना, या तो इस वाले एरिया के ये ऊपर चला जाए, और अगर ये वीक है तो या तो प्राइस हमारा इस वाले स्विंग के अंदर ही ट्रेड करता रहे, नहीं तो फिर हमारा ये वाला सपोर्ट ब्रेक कर दे। जब तक प्राइस हमारा इस वाले स्विंग को अप साइड की तरफ एक ग्रीन कैंडल, एक हेल्दी कैंडल के साथ में सस्टेन होकर के कोई एक सिंगल रेजिस्टेंस जब तक ब्रेक नहीं करेगा, मेटल सेक्टर वीक है, वीक है, वीक है। प्राइस नेक्स्ट वीक भी आप देख लेना, अगर, अगर मेटल सेक्टर ने इस वाले स्विंग को ब्रेक नहीं किया, जब तक इस वाले स्विंग को प्राइस हमारा ब्रेक नहीं करेगा तब तक मेटल सेक्टर वीक है। फिर से समझिए इसे, अभी हम लोग क्या काम कर रहे हैं, सिर्फ ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, स्ट्रक्चर्ड एनालिसिस। ये एक नया स्विंग लगा और ये एक सबसे लास्ट स्विंग लगा जिसने प्रीवियस स्विंग को यहाँ पर हमारा ब्रेक कर दिया था। अब यहाँ से प्राइस क्या हुआ ना, इस जगह पर मूव करने लगा। फ्राइडे का जो सेशन था लास्ट टू लास्ट फ्राइडे का, आज के पहले ये फ्राइडे था और उसके पहले ये फ्राइडे था हमारा। अब फ्राइडे को देखिए क्या हुआ है, आपको जाना होगा इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर, यहाँ पर आप आ जाओ। यहाँ देखिए आपको एक चीज़ दिखाई पड़ेगी कि जो वॉल्यूम्स हैं वो गिर रही हैं नीचे की तरफ और प्राइस हमारा रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है। क्या मतलब हो सकता है इसका? ये वॉल्यूम्स हैं एंड प्राइस के माध्यम से अगर हम देखें, सिर्फ प्राइस को ही देखें तो क्या हो रहा है कि प्राइस हमारा जिस कैंडल ने स्विंग हाई लगाया था इसके नीचे ही प्राइस ने ओपनिंग और क्लोजिंग कर दी। ये भी तो एक वीकनेस की निशानी है। प्राइस अगर स्ट्रांग है तो क्या करना होगा, कैंडल्स के हाई ही तो ब्रेक होते हैं जब प्राइस हमारा स्ट्रांग होता है, लेकिन यहाँ पर ये वीक हुआ और प्राइस फिर यहाँ से मेरा नीचे चला गया। अब नेक्स्ट मूव क्या करना होगा, क्योंकि फ्राइडे तक ये हमें वीक लग रहा है, तो हमारे पास जो मेरे रेजिस्टेंस पॉइंट्स निकल के आए थे लास्ट सेशन में वो थे ये वाले, यानी कि यहाँ से इसको मिल सकता है रेजिस्टेंस पॉइंट। ये मेथड्स हैं, ये टेक्निक्स हैं जो कि कैंडल से कैंडल को ऐड करते हुए या कैंडल से कैंडल के थ्रू या फिर volume से volume के थ्रू, और इसके बाद में volume एंड प्राइस को मर्ज करके जैसे हम लोग अपने लेवल्स निकाल रहे हैं, ये टेक्निक होती हैं, ये मेथड्स होते हैं। अभी अगर हम इन मेथड्स को पढ़ाने बैठेंगे, जैसे हम रीड करें तो हो सकता है ये बहुत बहुत लंबी क्लास हो जाएगी अपनी। और वैसे भी इन मेथड्स को हम पब्लिकली इतना ज़्यादा रिवील नहीं कर सकते। हमने लिखा ना अप साइड में, बहुत एक सिंपल लैंग्वेज में हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें अगर आपको एक बार समझ में आ गई, आपने इनको पकड़ लिया तो आप कुछ भी कर सकते हो। कोई भी चार्ट आप रीड कर सकते हो, कोई भी चार्ट आप पढ़ सकते हो। ट्रेड करके प्रॉफिट होना लॉस होना ये तो अलग बात है, लेकिन आप कोई भी चार्ट रीड कर जाओगे। अब इतनी सी एनालिसिस में हमने कुछ ट्रिक्स यूज़ किए हैं, इसको थोड़ा सा और हम लोग आगे की तरफ ले जाते हैं एंड अब प्राइस से प्राइस को रीड करेंगे, मतलब एक कैंडल से नेक्स्ट कैंडल को मर्ज करके रीड करेंगे। अभी हमने क्या किया, सिर्फ लेग्स काउंट किया एंड लेग्स के अकॉर्डिंग ही हमने अपना ट्रेंड निकाल दिया नेक्स्ट वीक का। इसमें इन्वेस्टिंग पर जाकर के हमने वॉल्यूम्स का भी थोड़ी मदद ले ली। अब हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पर कुछ कैंडल्स को पकड़ते हैं और कैंडल्स से लेकर के चलते हैं। देखिए अब जैसे हमारा नेक्स्ट जो हाई बन रहा था वो मेरा ये वाला हाई था, क्योंकि जो नेक्स्ट वीक की मार्केट स्टार्ट हुई वो तो यहाँ से स्टार्ट हुई सोलह से, और हमने रीडिंग कब तक की है, लास्ट फ्राइडे की मार्केट तक हमने रीडिंग की, मतलब ये कैंडल्स हमारे पास नहीं है।
हमने रीडिंग
तो अब यहाँ से हमें कैंडल से कैंडल्स को मर्ज करना है, volume और प्राइस को मर्ज करना है। इसके लिए हम चल रहे हैं यहाँ पर। एक पॉइंट आपको याद होगा कि ये जो ब्लैक वाली कैंडल है हमने इसका हाई मार्क किया था, यहाँ पर हम इनका लो मार्क कर लेते हैं। ये मेरा एक स्विंग एरिया था, इसके बाद में जो सबसे लास्ट वाला स्विंग बना था वो मेरा ये वाला स्विंग मेरा बन रहा था, वो भी ये वाला पॉइंट बन रहा था, ये वाला एरिया। मेरे पास ये स्विंग्स निकला है। अब हमें ये पता है कि हमें जो रीडिंग्स करनी है उसके लिए जितने भी रेफरेंस कैंडल्स हैं हमारी, वो रेफरेंस कैंडल मेरे पास आ गए और उन्होंने उसके लेवल्स भी ड्रॉ कर लिए। अब हमें यहाँ से प्राइस को रीड करना है। अब हम लोग करते हैं रीडिंग। देखिए सबसे पहली चीज़ हमें कैंडल्स के अंदर जो देखनी होती है, कौन सी कैंडल है जो कि एक्सपेक्टेड है बहुत अच्छा रेजिस्टेंस और सपोर्ट बन सकती है हमारे लिए, क्योंकि उसी कैंडल की रीडिंग यहाँ पर मायने रखती है। इसके लिए यहाँ पर इस एरिया में जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल मेरी थी वो ये वाली थी। इस कैंडल ने क्या किया ना, एक रेजिस्टेंस से जो कि मेरा प्री डिफाइंड एरिया है वहाँ से एक पिन बार हमें डाउन साइड की तरफ दिखा दी। ये अपनी कैंडल है, इस कैंडल ने अप साइड के टारगेट्स जितने भी थे ऑर्डर्स लिए और वापस आकर के नीचे की तरफ क्लोज हो गई। अब इस पिन बार में और ज़्यादा पावर्स आ जाते हैं जब कोई कैंडल हमारी इस पिन बार के नीचे आकर के ट्रेड करने लगती है विद वॉल्यूम्स कंफर्मेशन। यहाँ पर क्या हुआ कि एक ग्रीन कैंडल बनी, बेशक ये मेरे लिए पॉजिटिव कैंडल हो, इसका कलर पॉजिटिव हो, बट ये है बेरिश कैंडल।
बेशक इस कैंडल का कलर ग्रीन है, एक पॉजिटिव कैंडल हो सकता है ये आपको देखे, बट है ये ओवरऑल रेड कैंडल, ये एक बेरिश कैंडल है। यहाँ पर देखिए इस कैंडल के जब आप लो मार्क कर लोगे तो नेक्स्ट डे की जो मूवमेंट्स हैं वो डाउन साइड की तरफ हुई हैं। ये होती है बेरिशनेस, कैंडल्स की बेरिशनेस। यहाँ पर वॉल्यूम्स के एंड प्राइस के दोनों के कंफर्मेशन हैं अपने पास। अब क्या हो रहा है, एक तो प्राइस ऑलरेडी वीक है, अब इसको क्या करना होगा, अगर इसे स्ट्रांग होना है तो हमारी इस वाली कैंडल के ऊपर जाकर के ट्रेड करना होगा जिसके चांसेस कम है। रीज़न क्या है अभी हमने आपको बताया, और इसके चांसेस बहुत कम है कि प्राइस हमारा फिर अप साइड में जाकर के ट्रेड करने लग जाए, क्योंकि ये मेरा बहुत अच्छा रेजिस्टेंस पॉइंट है। प्राइस अगेन एंड अगेन इसी जगह से डाउन साइड की तरफ आया है। यहाँ पर देखिए इस जगह पर, और मंडे का सेशन, मंडे के बाद से देखिए क्या हुआ, प्राइस ने दो बार जाकर के ऊपर की तरफ अपनी ओपनिंग दिखाई एंड ओपनिंग के साथ साथ में प्राइस हमारा फिर से नीचे आ गया, अगेन नीचे की तरफ आ गया। तो कोई भी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग हमारी इस ये जो रेफरेंस कैंडल हमारी इसके ऊपर नहीं दिखा रही है मार्केट, इस वाले कैंडल के ऊपर। और प्राइस क्या कर रही है, जब तक प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर ट्रेड कर रही है, जब तक इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर ट्रेड कर रही है ये वीक है। और लास्ट में क्या हुआ है, कल के सेशन में डाउन साइड की तरफ ब्रेक हो गया, फिर यहाँ से ब्रेक हो गया। हमने क्या किया, हमने पास्ट की मूवमेंट्स, पास्ट की कैंडल के अकॉर्डिंग अपना एक ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिया, हमने अपने लिए पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाल लिए, हमने इसके ऊपर वॉल्यूम एंड प्राइस की रीडिंग से नेक्स्ट वीक के होने वाले के मूव्स को कुछ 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 प्रिडिक्ट कर लिया। ये हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये फेल भी हो सकता था, प्राइस अपसाइड की तरफ भी जा सकता है, लेकिन इसके चांसेस बहुत कम थे कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाए। गिरने के मूवमेंट एंड यहाँ से अब अगर इसको ऊपर की तरफ जाना है तो वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, अभी हमने इस वाली कैंडल को देखा था ना, यहाँ पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हुई। ये कौन सा है, ये आप देखोगे इस वाली कैंडल के थ्रू, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है ना, बार बार वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है। प्राइस जब जब अपसाइड की तरफ जा रहा है वॉल्यूम्स इंक्रीज, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज, अगेन प्राइस ने देखिए हमारे लेवल्स को टच कर दिया, वॉल्यूम्स इंक्रीज। ये सब रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस हैं। जब जब ऐसा होता है तो प्राइस हमारे इस रेजिस्टेंस को ब्रेक बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है कि वो ब्रेक करता है। ब्रेक करने से पहले यहाँ से हम लोग अपने बाइंग्स के व्यू को कर देते हैं ख़त्म और सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशंस लेते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ कंडीशन में फिर हम लोग जब प्राइस को अप साइड की तरफ जाना होता है तो कभी एक कैंडल की क्लोजिंग के बाद हम लोग बाइंग नहीं करते, कुछ अपने कंफर्मेशंस लेते हैं यहाँ पर बाइंग करने के, तब फिर हम लोग बाइंग करते हैं, नहीं तो फिर बाइंग को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देते हैं, हम इग्नोर कर देते हैं, हम बाइंग नहीं करेंगे। कुछ भी करना आपको शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशंस लेनी, शॉर्ट सेलिंग करनी तो उसके कंफर्मेशंस लेने के बाद में शॉर्ट सेलिंग होगी, बाइंग करनी, बाइंग के कंफर्मेशंस लेने के बाद में हम बाइंग करेंगे। यहाँ से भी चांसेस थे कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला जाता, लेकिन फिर हम लोग क्या करते हैं ना, इस वीक बाई नहीं करते। लास्ट वीक पर हमने जो रीडिंग की है, ऐसा थोड़ी ना कि अपकमिंग वीक्स में इसकी मान्यता खत्म हो जाएगी या फिर हमने जैसे रीडिंग की है इसकी कोई वैल्यू बचेगी ही नहीं, ये वैसे ही काम करेगी। लेकिन उसके अगले वीक क्या हो सकता है कि मे बी चांस है कि बाई हो, लेकिन फिर अब हम यहाँ से अपने कंफर्मेशंस लेंगे, कंफर्म करेगी मार्केट तो ही हम बाइंग करेंगे, अदरवाइज नहीं करते। अभी तक हमने देखिए सिर्फ एक काम किया है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन।
अब देखिए हमने दोनों काम कर लिए, इसी में आपका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन भी हमने समझा दिया और सेम में हमने नेक्स्ट मूव भी आपको बता दिया, क्या रीज़न रहा ये भी हमने बता दिया। अब बारी आती है stocks को सिलेक्ट करने की। हमें stocks के ऊपर काम करना है ना, अब हमें उन stocks के ऊपर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालने हैं। सेल ये तो कंफर्म है ना, हमें सिर्फ और सिर्फ सेल करना है, ENTRY और टारगेट्स लगा लेने हैं और हम ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर देंगे। जो भी हमने लेवल अभी ड्रॉ कर दिए ना, कुछ नहीं करके सिर्फ आप मेटल सेक्टर में उन लेवल्स को ही देखते रहोगे, सिर्फ आप उन लेवल्स को ही देखोगे, आपको बहुत अच्छे अच्छे ट्रेड मिलेंगे, बहुत अच्छे ट्रेड मिलेंगे। ये एनालिसिस हम लोग किसी भी हिंडाल्को है, हिंड-, हिंडाल्को में भी तो यही हुआ। एक ये वाली मेरी रेफरेंस कैंडल बनी थी, यहाँ पर इस ब्लैक वाली कैंडल को, ये वाली के इस वाली कैंडल का हाई हमारा, और ये स्विंग, ये ग्रीन वाली कैंडल, देखिए इनकी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, इस वाली कैंडल की वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है। हमने ट्रेड किया था हिंडाल्को को, सेम लेवल से ट्रेड किया था। अब इसको अगर ऊपर जाना है तो फिर ये चला जाए, ये मेरी रेंज के अंदर कर क्या रहा है? हम तो ऐसे ही क्वेश्चन करते हैं मार्केट से, ये मेरी रेंज के अंदर कर क्या रहा है। आज भी हम देख रहे हैं कि वापस देखिए, अब इसको ऊपर जाना तो फिर ये चला जाए ना। अब लास्ट सेशन में देखिए इन्होंने इतनी बड़ी पिन बार बनाई, क्या, क्या सेंस है इतनी बड़ी पिन बार बनाने का? अगर बुलिश है तो फिर ये प्राइस ऊपर की तरफ चला जाए ना। सब कुछ देखिए सामने, प्राइस हमारा सपोर्ट ब्रेक कर रहा है और ये पिन बार बन रही है, सपोर्ट ब्रेक कर रहा है और पिन बार बन रही है, फिर तो ये ऊपर जाना चाहिए, तो बुलिश निशान, बुलिश सिम्टम होता है। प्राइस अगर हमारे सपोर्ट को ब्रेक कर देगा, इस तरह सपोर्ट ब्रेक कर दे और यहाँ पर पिन बार बना दे, तो क्या है, ये तो बुलिशनेस हो जाती है ना, प्राइस तो फिर ऊपर जाना चाहिए, तो ये बाई हो जाए। हमें क्या करना है, हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है। हमारे पास लेवल्स निकल है, हमारे पास लेवल्स हैं, प्रॉपर प्रॉपर लेवल्स हैं। ये स्विंग, यही तो पॉइंट था, यही पॉइंट थे जिसके नीचे हमें ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने थे। आप चले आओ सीधे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, ये रेड वाली कैंडल इसी जगह पर, यहाँ पर देखिए कितना बड़ा एक रिजेक्शन, हमने जस्ट इस वाली जगह पर अपने स्टॉप लॉसेस लगाए थे। और मॉर्निंग में जैसे प्राइस हमारी रेंज के अंदर आया ना, जैसे ही नौ नाइन ट्वेंटी फाइव की कैंडल ने नीचे की तरफ ट्रेड दिखाया, यहाँ पर एग्जीक्यूशन कर दिया। जबकि हमें वेट करना था कि लेवल के नीचे कुछ एक कंफर्मेशंस मिले, नहीं लिया आज। <laughs> हो जाता है, मिस्टेक्स होती हैं, चला गया स्टॉप लॉस। लेकिन मार्केट ने देखिए क्या किया, पूरे दिन नीचे ही गिरी है। चाहते तो दूसरी बार में ट्रेड ले सकते थे, लेकिन फिर मैनेजमेंट बिगड़ रहा था, पूरी तरह से बिगड़ रहा था। ये रीज़न था हमारा मेटल सेक्टर को ट्रेड करने का, हिंडाल्को को ट्रेड करने का, एपीएल ट्यूब्स को ट्रेड करने का और आज हिंडाल्को के अंदर अपना स्टॉप लॉस देने का। आई होप कि सब कुछ क्लियर हुआ होगा, सब कुछ समझ में आया होगा, बिकॉज आपका एक लाइक और एक कमेंट जो आप करते हो ना, बहुत एनर्जी देता है। और हम नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट श्योर हैं कि अगर आप वीडियो देख रहे हो ना तो कुछ ना कुछ तो आप ज़रूर सीख रहे होगे, क्योंकि मार्केट हम भी देख रहे हैं, यहाँ पर जो भी चीज़ें होती हैं, जो सबको ब-, बताया समझाया जाता है, आपको ये चीज़ें कोई बताएगा ही नहीं, इसके ऊपर बात करता हुआ ही कोई नहीं दिखाई पड़ेगा। तो बहुत सारी चीज़ें आप जानते हो, समझते हो, धीरे धीरे करके जो चीज़ें हम आपको प्रोवाइड करते हैं, एक सही, एक सही पाथ हम प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं ना, उसको फॉलो अप करोगे ना तो हो ना हो आपका प्रॉफिट भले ही ना हो लेकिन आपका लॉस नहीं होगा, ये गारंटी है। सिर्फ इस तरह से आप काम करो, इससे आपका पैसा बचेगा, इससे आप एजुकेट होगे, इससे प्रोग्रेस होगी, इससे आप आपके काम करने में एक सस्टेनेबिलिटी आएगी, एक कॉन्फिडेंस आएगा। अदरवाइज़ क्या है, फिर आप करते रहो ऑप्शंस ट्रेडिंग, वो जो हमने कल बताया ना कि फिर आप लोन पर पैसा उठाओगे और भले ही लोन पर ना हो आपने किसी से ले लिया या फिर मान के चलते आपको खुद का ही है, कर दो लॉस, आप कुछ उसका आउटकम निकलेगा, कुछ नहीं निकलता। एक सही रास्ते से जब आप अपसाइड की तरफ बढ़ते हो ना, एक सही सही वे में, जैसे कि सीढ़ियाँ हैं, इन सीढ़ियों से होते हुए अपसाइड की तरफ जाना होता है। और ये मान के चलो कि जो ऑप्शंस ट्रेडिंग है वो कहीं ना कहीं इस जगह पर बैठी हुई है। अब हमें ऐसे होते हुए ऊपर की तरफ जाना है, धीरे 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 करके अपसाइड की तरफ जाना है, तब जा कर के कहीं फिर हम डेरिवेटिव्स में आते हैं, डेरिवेटिव्स से आगे फिर हम एम सी एक्स में आते हैं, एम सी एक्स करने के बाद में फिर हम अदर सेगमेंट्स पकड़ते हैं जो इंटरनेशनली ट्रेड होते हैं। I hope कि जो भी चीज़ें हमने बताई कुछ ना कुछ बेनिफिट आप लोगों को इससे आने वाले ट्रेड्स में जो आप एग्जीक्यूट करोगे उससे होगा। So thanks and we will meet again.